My Wife's Murder. Film की शुरुआत कुछ ऐसे होती है कि रवि पटवर्धन एक स्टूडियो में प्रोडक्शन का काम करते हैं। उनकी एक खूबसूरत असिस्टेंट है रीना। रवि देर रात स्टूडियो में काम करके जब अपने घर जाते हैं, तब उनकी पत्नी शीना उनसे बहस करना शुरू करती है कि वो उसका फ़ोन क्यों नहीं उठा रहे थे। दरअसल शीना एक शकी मिजाज की औरत होती है, जिसे लगता है कि रवि का उनकी असिस्टेंट रीना के साथ अफेयर है। शीना रवि को खूब खरी खोटी सुनाती है। रवि शीना की बातों को अनदेखा करके सो जाता है। दूसरे दिन रवि जब स्टूडियो से घर लौटता है, तब शीना बताती है कि उसके माता पिता शिरडी जा रहे हैं और उन सबको भी साथ आने के लिए कहा है। रवि बताता है कि वो बिज़ी है, इसलिए वो शिरडी नहीं आ सकता। तब शीना रवि को ताना मारती है कि उसके पास रीना के लिए टाइम है, लेकिन शिरडी जाने के लिए नहीं। वो वापस रीना का नाम लेकर रवि और उस पर गंदे आरोप लगाती है। रवि अपना आपा खो बैठता है और शीना को एक चाटा मार देता है। तभी शीना भी रवि को एक थप्पड़ मारती है और रवि उसे धक्का मारता है। शीना पलंग के किनारे से टकराती है और ज़मीन पर गिर जाती है। रवि शीना को चेक करता है, तब उसे पता चलता है कि शीना के सर से खून बह रहा है। रवि उसके चेहरे पर पानी डालकर उसे उठाने की कोशिश करता है, लेकिन शीना तब तक मर चुकी होती है। रवि फ़ोन उठाकर पुलिस को इन्फॉर्म करने ही जाता है, लेकिन फिर उसे लगता है कि वो फंस जाएगा तो उसके दो बच्चों का क्या होगा। और तभी डोरबेल बजती है और काम वाली घर में आकर काम करना शुरू कर देती है। रवि शीना की लाश को पलंग के नीचे छुपाकर फर्श को साफ़ करने लगता है। काम वाली के जाने के बाद रवि के दोनों बच्चे स्कूल से लौटते हैं। वो दोनों अपनी मम्मी के लिए पूछते हैं, तब रवि बताता है कि शीना बाहर गई है। रवि फिर बच्चों को नाश्ता खिलाता है और शीना की लाश को एक बड़े कार्डबोर्ड के बॉक्स में छुपाता है। रवि रीना को फ़ोन करके उसकी कार माँगता है। रात को रवि दोनों बच्चों को सुलाकर शीना की लाश को बॉक्स में डालकर कार में तालाब के किनारे ले जाता है। अंधेरी रात में सुनसान तालाब में वो शीना की लाश वाला बॉक्स डाल देता है। दूसरे दिन रवि हमेशा की तरह ऑफ़िस जाता है। वो काफ़ी डिस्टर्ब होता है और तभी शीना के पिताजी का फ़ोन उसे आता है। वो बताते हैं कि घर पर शीना फ़ोन नहीं उठा रही। इस पर रवि कहता है कि शीना तो कल दोपहर को ही उनके घर शिरडी जाने के लिए निकल चुकी है। शीना के पिताजी बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। रवि तुरंत ही उनके घर पहुँच जाता है।
शीना की माँ कहती है कि शीना बहुत ही ज़्यादा गुस्सेल स्वभाव की है। उसने कुछ गलत कदम ना उठाया हो, इसलिए रवि और उसके ससुर पुलिस कंप्लेन करवाने जाते हैं। वो दोनों पुलिस कंप्लेन करवा के घर पर वापस आ जाते हैं, लेकिन दूसरे ही दिन रवि को पुलिस से फोन आता है कि उन्हें तालाब में एक औरत की लाश मिली है। रवि और उसके ससुर जाकर देखते हैं, तब वो लाश शीना की होती है। रवि के ससुर टूट जाते हैं और तभी वहां इंस्पेक्टर तेजपाल आते हैं। इंस्पेक्टर तेजपाल को ये केस दिया गया था। वो रवि को बताते हैं कि ऐसे केस में सबसे ज्यादा शक पति पर ही जाता है। रवि अपने घर चला जाता है। दूसरी तरफ पोस्टमार्टम रिपोर्ट में इंस्पेक्टर तेजपाल को पता चलता है कि ये कोई चोरी या सेक्सुअल असॉल्ट का केस नहीं, बल्कि शीना के सर पर गहरी चोट की वजह से मौत हुई है। तेजपाल जब रवि के पड़ोसी से पूछताछ करते हैं, तब रवि के पड़ोसी बताते हैं कि उस रात रवि बड़ा बॉक्स लेकर कार में कहीं जा रहे थे। पुलिस वो कार नंबर ट्रेस कर लेती है। रवि को बहुत ज़्यादा टेंशन होता है और वो ये सारी बात रीना को बता देता है। रीना एक बहुत ही बड़े अमीर आदमी की बेटी होती है, लेकिन वो स्टूडियो में रिकॉर्डिंग का काम रवि से सीखती है। रीना अपने बॉयफ्रेंड राज के साथ लिव इन रिलेशनशिप में होती है। रवि रीना से पुलिस को सब कुछ साफ साफ बताने के लिए कहता है। पुलिस रीना की कार नंबर को ट्रेस करके जब उसके घर पहुंचती है, तब रीना बताती है कि वो रात को कीड़ों मकोड़ों की आवाज़ रिकॉर्ड करने तालाब के पास गई थी। इंस्पेक्टर को उसकी बात का यकीन नहीं होता, लेकिन कुछ भी सबूत ना होने की वजह से वो वहां से चले जाते हैं। रीना चुपके से रवि से मिलकर ये सब कुछ उसे बताती है और रवि को वहां से कहीं दूर चले जाने के लिए कहती है। राज रीना और रवि को चुपके से मिलते हुए देख लेता है और तब वो रीना पर अफेयर का इल्ज़ाम लगाता है। राज को जैसे ही पूरी हकीकत पता चलती है, वो फोन करके सारी इंफॉर्मेशन इंस्पेक्टर तेजपाल को दे देता है। तेजपाल रीना के घर आकर उसे पुलिस स्टेशन पूछताछ के लिए ले जाती है। रीना तेजपाल की मीठी मीठी बातों में आकर उसे बता देती है कि रवि से गलती से शीना को धक्का लगा और उसकी मौत हो गई। अब रवि मैंगलोर अपने बच्चों को लेकर जा रहा है। इंस्पेक्टर तेजपाल रवि का पीछा करते हुए मैंगलोर जाती हुई बस में चढ़ जाते हैं। रवि की बेटी की तबीयत बिगड़ती है और वो वहीं रास्ते में उतरकर एक होटल में चला जाता है। इंस्पेक्टर तेजपाल अपनी टीम के साथ होटल पहुंचता है, जहां रवि अपने बच्चों के साथ भागता है। तेजपाल उसका पीछा कर आखिर उसे पकड़ ही लेता है। तब रवि अपने बच्चों को बताता है कि उसने गलती से शीना को धक्का मारा था, वो कभी भी उसका कत्ल नहीं करना चाहता था।
जेल में रवि को उसके बच्चों की चिट्ठी मिलती है, जिसमें उन्होंने लिखा होता है कि उन्हें अपने पापा पर पूरा यकीन है कि वो सच बोल रहे हैं। रवि को बेल मिल जाती है, वो अपने बच्चों के पास वापस लौटता है। रीना भी अपने बॉयफ्रेंड राज के पास चली जाती है। कभी कभी आदमी एक गलती कर देता है और फिर उसे छुपाने बार बार गलतियाँ करता है। तो ये थी thriller story My Wife's Murder की कहानी। ऐसी ही नई पुरानी हिंदी मूवीज़ की कहानियों के लिए please do subscribe to my channel Popcorn Time with Vandanaa. धन्यवाद।